अस्सलामों आलेकुम फ्रेंज मैं हूँ हीना और आप लोगों का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल हीना हेल्थ में फ्रेंज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी ड्रिंक लेकर आई हूँ जो आपकी हर एक प्रॉब्लम को ठीक करके आपको गर्वधारन करने में हेल्प करेगा चाहे किसी लेडिस को irregular period का प्रॉब्लम हो PCOD या PCOS का प्रॉब्लम हो या फिर थाइरोट का प्रॉब्लम हो या फिर यूट्रस में swelling आ गई हो या फिर आपके periods medicines लेने से ही आते हो या आपकी सारी reports नॉर्मल है फिर भी आपको conceive नहीं हो रहा है तो चलिए friends आज मैं आप लोगों को बताती उसको कैसे बनाना है और कैसे लेना है उससे पहले friend मैं आप लोगों को कहना चाहूंगी वीडियो अगर आप लोगों को दिल से पसंद आये helpful लगे तो वीडियो को like, comment और share करना बिलकुल ना भूले क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो इसलिए वीडियो को शुरू होने से पहले ही like कर दो और channel पे नहीं है तो subscribe करके bell notification भी on कर ले सबसे पहले लेड़ गिलास पानी को उबनने के लिए रग दीजे आप चाहिए तो पानी की quantity बढ़ा भी सकते है मैं हापे एक टुकडा दालचीनी का दाल रही हूँ आप भी इतना टुकडा दालचीनी का इस पानी में दाल सकते हैं अब इस पानी को अच्छी तरीके से boil होनी दीजे अब आपको इसके अंदर देड़ चमच अजवाइन डालनी है आप चाहें तो एक चमच भी डाल सकते हैं अजवाइन और दालचीनी बहुत ही अच्छी होती है हमारे रिप्रोड़क्टर सिस्टम के लिए जिन भी लेडिस को पीरट दवाईया खा कर आते हैं उनको तो ये ड्रिंग स्पेशली यूज करना चाहिए सच में आपके पीरट स्टाइगुलर हो जाएंगे मैंने यहाँ पे देड़ चमच अजवाइन डाल दिये अब मैं आप एक चमच जीरा डाल दूँगी जीरा आप जो घर में किचन में यूज करते हैं वही आपको यूज करना है अब मैं इसको अची तरीके से बॉयल करूँगी और इसके अंदर अड्रक का एक टुकड़ा डाल दूँगी आप चाहिए तो कदू कस करके भी डाल सकते हैं बट मैंने यहाँ पे जो है काट कर डाला है अब मैं इसको अची तरीके से तीन से लेके चार मिनिट तक बॉयल करूँगी और मैं इसके अंदर अभी कड़ी पत्ता भी डालने वाली हूँ अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं यह ऑप्शनल है कड़ी पत्ता मैंने से भी यहाँ पे टेस्ट के लिए डाला क्योंकि मुझे इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है इसलिए मने यहाँ पे कड़ी पत्ते डाले हैं थोड़े अगर आप अवाइट करना चाहते तो अवाइट कर सकते हैं बहुत सारी लेडिस का यह भी सवाल होगा कि मैटम मुझे यह नहीं मिल रहा है वो नहीं मिल रहा है यह सारी चीज़े कीचन में इजीली अवेलिबल होगी आपको ऐसा कुछ नहीं है कि यह सामन नहीं मिलेगा वो सामन नहीं मिलेगा यह सारे इंक्रीडेंस दालने जरूरी है कोई भी चीजों को skip बिल्कुल मत करना क्योंकि ये drink आपके reproductive system को अच्छा करेगा PCOD, PCOS को कम करेगा, thyroid को कम करेगा uterus में swelling है, उसको कम करेगा हर तरह की reproductive आपकी जो problem है उसको ठीक करेगा पीरट्स नहीं आ रहे हैं, पीरट को भी ये ठीक करेगा एक बात यहाँ पर ये भी बता दूँ, ये फैलेपिन टूप को नहीं खोलेगा आपके endometriosis fibroid की condition को ठीक नहीं करेगा हाँ कुछ हद तक pain आपका कम होगा, लेकिन आप अगर ऐसा सोच रहे fibroid और endometriosis कम हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है मैंने इसको 3-4 मिनिट तक boil करने के बाद मैं इसका flame बंद कर दिया है अब आपको क्या करना है, इसके उपर plate आपको एक जाग देनी है और इसको आपको करीबन 5-7 मिनिट तक ऐसे ही रहने देना है जब तक ये room temperature पे नहीं आ जाता इसको आपको ऐसे पीना है, जैसा आप चाय पीते है, जितनी गरम चाय पीते है उतना ही गरम आपको ये पीना है आप चाय तो इसको morning में भी पी सकते है या फिर शाम में भी पी सकते है या फिर दोनों time भी पी सकते है आपकी मर्जी है, कोई restriction नहीं है कि निहार मू लेना है, empty stomach लेना है, breakfast के बाद लेना है, आपकी मर्जी है, आपको जब लेना है, आप ले सकते हैं, अगर आप office जाते हैं, तो office में भी आप इसको ले सकते हैं, घर पे हैं, तो आप घर पे भी ले सकते हैं, यह overall आपके reproductive system को अच्छा करता है, तो इसको definitely try कीजि तो 3 glass भी ले सकते हैं, पानी सिर्फ आपको बढ़ाना है, जो अजवाइन है, जीरा है, अद्रक है, उसकी quantity आपको उतनी ही रखनी है, उसमें कोई भी बड़ोतरी नहीं करनी है, सिर्फ पानी को आपको जो है उबालना है, यह आप जो है फ्रीज में भी store करके रख सकते हैं अब एक important बात मैं ये भी कहना चाती हूँ, जिन भी लेडिस को thyroid का problem है, तो वो इस drink को जबी भी बनाएंगे तो उसके अंदर आपको एक चबमच साबुद धनिया का डालना है, जब आप साबुद धनिया डालेंगे तो इसको भी इस मानी के अंदर boil कीजे और फिर छान के इसको पी लीजे, सिर्फ आपको एक ही ingredient अडाउन करना है, वो है साबुद धनिया, मैं यहाँ पर उपर image दे दूँगे आपको, यह ingredient आपको इस drink के अंदर add करना है, इसको भी छान के आपको पी लेना है, बहुत सारी लेडिस को अब यहाँ पर यह भी confusion होगा कि मैडम हम इ पीना है, कैसे पीना है, जितनी भी महिला आएं इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनको highly recommend करूंगी कि इस drink को जरूर इस्तमाल करें, at least एक महिना तो इस्तमाल करके जरूर देखें, आपको खूदी difference नजर आएगा, इस drink को लेने के साथ में आपको और कौन सी चीज़े कर हम खाने पीने में क्या चीज़े avoid करें, तो खाने पीने में सब कुछ आप खा सकते हैं, लेकिन सिफ red meat आपको avoid करना है, जादा तेल और मसाले वाली चीज़े आपको नहीं खानी है, अगर आपका weight जादा है तो आपको यह सारी चीज़े करनी है, otherwise आप सब कुछ खा सकते है कोई restriction नहीं है, वीडियो अगर आप लोगों को दिल से पसंदा है तो like, comment, share ज़रूर करें, और चैनल पे नए हैं तो subscribe करके bell notification भी on कर ले, आज के लिए friends बस इतना ही मिलती हूँ, आप लोगों से next वीडियो में next topic के साथ, जब तक के लिए, अल्ला हाफिज